हेलो neet aspirant, आज हम क्लास इलेवेंथ biology का अध्याय तेरह उच्च पादपों में प्रकाश संश्लेषण स्टार्ट करते हैं। तो आइए यह इसका फर्स्ट पार्ट है, हम इसकी रीडिंग करते हैं। उच्च पादपों में प्रकाश संश्लेषण। सभी प्राणी यहाँ तक कि मानव भी आहार के लिए पौधों पर निर्भर है। क्या आपने कभी सोचा है कि पौधे अपना आहार कहाँ से प्राप्त करते हैं? वास्तव में हरे पौधे अपना आहार संश्लेषित करते हैं तथा अन्य सभी जीव अपनी आवश्यकता के लिए उन पर निर्भर रहते हैं। हरे पौधे अपने लिए आवश्यक भोजन का निर्माण अथवा संश्लेषण प्रकाश संश्लेषण द्वारा करते हैं, अतः वे स्वपोषी होते हैं। आपने पहले मतलब आप पहले ही पढ़ चुके हैं कि स्वपोषी संश्लेषण केवल पौधों में ही पाया जाता है तथा अन्य सभी जीव जो अपने भोजन के लिए पौधों पर निर्भर करते हैं विषमपोषी कहलाते हैं। यह एक भौतिक रासायनिक प्रक्रिया है जिसमें कार्बनिक यौगिकों को संश्लेषित करने के लिए प्रकाश ऊर्जा का उपयोग करते हैं। अतः कुल मिलाकर पृथ्वी पर रहने वाले सारे जीव ऊर्जा के लिए सूर्य के प्रकाश पर निर्भर करते हैं। पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण में उपयोग की गई सौर ऊर्जा पृथ्वी पर जीवन का आधार है। प्रकाश संश्लेषण के महत्वपूर्ण होने के दो कारण हैं। यह पृथ्वी पर समस्त खाद्य पदार्थों का प्राथमिक स्रोत है। मतलब जो प्रकाश संश्लेषण है यह पृथ्वी पर समस्त खाद्य पदार्थों का प्राथमिक स्रोत है तथा यह वायुमंडल में ऑक्सीजन छोड़ता है। क्या आपने कभी सोचा है कि यदि सांस लेने के लिए ऑक्सीजन ना हो तो क्या होगा? इस अध्याय में प्रकाश संश्लेषी तथा विभिन्न प्रतिक्रियाओं के विषय में बताया जाएगा जो प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित करती हैं। हम क्या जानते हैं? आइए पहले यह पता करें कि कि हम प्रकाश संश्लेषण के विषय में क्या जानते हैं। पिछली कक्षा में आपने कुछ सरल प्रयोग किए होंगे जिनसे पता लगा होगा कि क्लोरोफिल मतलब पत्तियों का हरा वर्णक प्रकाश तथा कार्बन डाइऑक्साइड प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है। मतलब जो क्लोरोफिल होता है पत्तियों का हरा वर्णक प्रकाश और जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है ये प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है। आपने शायद सबलित मतलब बेरी एंड बेरीगेट पत्तियों अथवा उस पत्ती में जिसे आंशिक रूप से काले कागज से ढक दिया हो और प्रकाश में रखा हो, जिससे स्टार्च मतलब मंड बनाने का प्रयोग किया होगा। स्टार्च के लिए इन पत्तियों के परीक्षण से यह बात प्रकट होती है कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया सूर्य के प्रकाश में पेड़ के केवल हरे भाग में संपन्न होती है। मतलब जो प्रकाश संश्लेषण क्रिया है वो सूर्य के प्रकाश में केवल हरे भाग में संपन्न होती है, तो इसे याद रखें।
आपने एक अन्य प्रयोग आधी पत्ती से किया होगा, जिसमें एक पत्ती का आंशिक भाग पराखनली के अंदर रखा होगा और इसमें के ओ एच से भीगी हुई रुई भी रखी होगी। जो के ओ एच होता है यह कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करता है, जबकि शेष भाग को प्रकाश में रहने दिया होगा। इसके बाद इस उपकरण को कुछ समय के लिए धूप में रखा जाता है। कुछ समय के बाद आप स्टार्च के लिए पत्ती का परीक्षण करते हो। इस परीक्षण से आपको पता लगा कि पत्ती का जो भाग पराखनली में था उसने स्टार्च की पुष्टि नहीं की, मतलब पत्ती का जो भाग पराखनली में था उसने स्टार्च की पुष्टि नहीं की और जो भाग प्रकाश में था उसने स्टार्च की पुष्टि की। इस प्रयोग से यह सिद्ध होता है कि प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड आवश्यक है, मतलब जो प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है उसके लिए कार्बन डाइऑक्साइड आवश्यक है। हम प्रारंभिक प्रयोग देखेंगे। उन साधारण प्रयोगों के विषय में जानना काफ़ी रुचिकर होगा जिनसे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया प्रक्रिया का क्रमिक विकास मतलब क्रमिक विकसित हुई है। जोसेफ प्रीस्टले ने 1770 में बहुत से प्रयोग किए जिनसे पता लगा कि हरे पौधों की वृद्धि में हवा की एक अनिवार्य भूमिका है। आपको याद होगा कि प्रीस्टले ने 1774 में ऑक्सीजन की खोज की थी। तो इसे याद रखें कि जो ऑक्सीजन की खोज है वो जोसेफ प्रीस्टले ने की थी। प्रीस्टले ने देखा कि एक बंद स्थान जैसे कि एक बेलजार में जलने वाली मोमबत्ती जल्दी ही बुझ जाती है, इसी प्रकार किसी चूहे का सीमित स्थान में जल्दी ही दम घुट जाएगा। इन अवलोकनों के आधार पर उन्होंने यह निष्कर्ष निकाला कि चाहे जलती मोमबत्ती हो अथवा कोई प्राणी जो वायु से सांस लेते हों, वे हवा को क्षति पहुंचाते हैं। लेकिन जब उसने उसी बेलजार में एक पुदीने का पौधा रखा तो उसने पाया कि चूहा जीवित रहा और मोमबत्ती भी सतत जलती रही। इस आधार पर प्रीस्टले ने निम्न परिकल्पना दी कि पौधे उस वायु की क्षतिपूर्ति करते हैं जिन्हें सांस लेने वाले प्राणी और जलती हुई मोमबत्ती कम कर देती है। तो इसे याद रखें कि प्रीस्टले ने जो परिकल्पना थी वो निम्न थी, मतलब इस पौधे उस वायु की क्षतिपूर्ति करते हैं जिन्हें सांस लेने वाले प्राणी और जलती हुई मोमबत्ती कम कर देती है। तो एक देख सकते हैं ये सेटअप, मतलब ये जोसेफ प्रीस्टले का सेटअप था। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि प्रीस्टले ने प्रयोग करने के लिए एक मोमबत्ती एक पौधे का उपयोग कैसे किया होगा? याद रखें कि उसे मोम उस मोमबत्ती को कुछ दिनों बाद पुनः जलाने की आवश्यकता होगी ताकि यह पता कर सकें कि कुछ दिनों बाद वह जलेगी अथवा नहीं। सेटअप को बिना बाधित किए आप मोमबत्ती को जलाने के लिए कितनी विधियों के बारे में सोच सकते हो। जॉन इंजनहाउस जॉन इंजनहाउस ने प्रीस्टले द्वारा निर्मित जैसे सेटअप का उपयोग किया जिसमें उस, उस उसने एक बार अंधेरे में और फिर एक बार सूर्य की रोशनी में रखा। मतलब आ, जो जो जॉन इंजन हाउस था उसने प्रीस्टले द्वारा निर्मित जैसे सेटअप का उपयोग किया, जिसमें उसने एक बार अंधेरे में और फिर एक बार सूर्य की रोशनी में रखा। इससे यह पता लगा कि पौधे की पौधे की इस प्रक्रिया में सूर्य का प्रकाश अनिवार्य है। यह जलती हुई मोमबत्ती या सांस लेने वाले प्राणियों द्वारा खराब हुई वायु को शुद्ध बनाता है। तो इसे भी याद रखें रखें कि जो सूर्य के प्रकाश की जो अनिवार्यता थी वह है जॉन इंजन हाउस ने बताया। इंजन हाउस ने अपने एक परिष्कृत प्रयोग में एक जलीय पौधे के साथ यह दिखाया कि तेज धूप में पौधे के हरे भाग के आसपास छोटे छोटे बुलबुले बन गए थे, जबकि अंधेरे में रखे गए पौधे के आसपास बुलबुले नहीं बने थे। बाद में उस उसने इन बुलबुले मतलब बाद में उसने <coughs> इन बुलबुलों की पहचान ऑक्सीजन के रूप में की थी। अतः उसने यह दिखा दिया कि पौधे का केवल हरा भाग ही ऑक्सीजन को छोड़ सकता है। मतलब यह भी मतलब जॉन इंजन हाउस ने बताया कि पौधे का केवल हरा भाग ही ऑक्सीजन को छोड़ सकता है। तो अभी तो हमने दो प्रयोग देखे, एक तो हमने जोसेफ प्रीस्टले का देखा और दूसरा हमने जॉन इंजन हाउस का देखा। तो इनके बारे में आप विस्तार से मतलब इनकी जानकारी रखें क्योंकि इनके प्रयोग से क्वेश्चन आते हैं। अब नेक्स्ट अठारह सौ चौवन से पहले तक इसकी जानकारी नहीं थी, किंतु जूलियस, अब जूलियस वॉन सेच आए तो जूलियस वॉन सेच ने यह प्रमाण दिया कि जब पौधा वृद्धि करता है तो तब ग्लूकोज मतलब शर्करा बनती है, ग्लूकोज प्राय स्टार्च के रूप में संचित होता है। तो इसे भी याद रखें कि जो जो ग्लूकोज के बारे में बताया पौधों में कि ग्लूकोज मतलब जब पौधा वृद्धि करता है तब ग्लूकोज बनती है और जो ग्लूकोज है वो प्राय स्टार्च के रूप में संचित होती है। तो ये किसने बताया? ये जूलियस वॉन सेच ने बना बताया। तो यह भी बात याद रखें। उसके बाद के अध्ययनों से यह पता लगा कि पौधे का हरा पदार्थ जिसे क्लोरोफिल कहते हैं, पौधों पौधों की विशिष्ट कोशिका में विशिष्ट मतलब पौधों की कोशिका में स्थित विशिष्ट भाग जिसे क्लोरोप्लास्ट कहते हैं उसमें होता है। उसने बताया कि पौधे के हरे भाग में ग्लूकोज बनता है और ग्लूकोज प्राय स्टार्च के रूप में संचित होता है। तो इसे याद रखें कि जूलियस वह मतलब वह वैज्ञानिक जूलियस वॉन सेच था जिसने यह बताया कि पौधे के हरे भाग में ग्लूकोज बनता है और ग्लूकोज जो होता है वो प्राय स्टार्च के रूप में संचित होता है। अभी हमने कितने तीन वैज्ञानिकों के बारे में पढ़ा। एक तो हमने देखो जोसेफ प्रीस्टले के बारे में पढ़ लिया और फिर जॉन इंजन हाउस, फिर जो फिर जूलियस वॉन सेच, मतलब ये नाम कुछ एक से लग रहा है तो इनके बारे में मतलब अच्छे से की डिटेल याद रखें क्योंकि ये नामों से हम क्वेश्चन में गड़बड़ी कर आते। अब आगे नेक्स्ट है, अब आप टी डब्ल्यू एंजलमैन, अब एंजलमैन आए।
अब अब आप टी डब्ल्यू एंजलमैन द्वारा किए गए रोचक प्रयोग पर ध्यान दें। उसने प्रिज्म की सहायता से प्रकाश को स्पेक्ट्रमी घटकों में अलग किया और फिर एक हरे शैवाल क्लेडोफोरा को, जिसे ऑक्सीबैक्टीरिया के निलंबन में रखा गया था, को प्रदीप्त किया गया। तो इसे भी याद रखें कि जो टी डब्ल्यू एंजलमैन था उसने क्या किया, उसने एक रोचक प्रयोग किया जिसमें उसने प्रिज्म की सहायता से प्रकाश को स्पेक्ट स्पेक्ट्रमी घटकों में अलग किया। तो इसे भी याद रखें कि टी डब्ल्यू एंजलमैन ने एक प्रिज्म की सहायता से प्रकाश को स्पेक्ट्रम घटकों में अलग किया और फिर एक हरे शैवाल क्लोडोफोला को, जिसे ऑक्सीबैक्टीरिया के निलंबन में रखा गया था, उसको मतलब प्रदीप्त किया गया। बैक्टीरिया का उपयोग ऑक्सीजन निकलने का केंद्र पता लगाने के लिए किया था। मतलब जो टी डब्ल्यू एंजलमैन था उसने बैक्टीरिया का जो उपयोग है वह ऑक्सीजन का मतलब ऑक्सीजन निकलने का केंद्र पता लगाने के लिए किया था। उसने पाया कि बैक्टीरिया जो थे वो प्रमुखता लाल एवं नीले प्रकाश क्षेत्रों में एकत्रित हो गए थे। मतलब आ, आ, उस मतलब जो एंजलमैन था उसने यह पाया कि जो बैक्टीरिया है वो प्रमुखता लाल एवं नीले प्रकाश क्षेत्रों में एकत्रित हो गए थे। इस तरह से प्रकाश संश्लेषण का पहला पहला सक्रिय स्पेक्ट्रम वर्णित किया गया। तो इसे इसे भी याद रखें कि जो प्रकाश संश्लेषण का पहला जो सक्रिय स्पेक्ट्रम है वो टी डब्ल्यू एंसलमैन के द्वारा मतलब वर्णित किया गया। यह मोटे तौर पर क्लोरोफिल ए एवं बी के अवशोषण स्पेक्ट्रा से मेल खाता है। तो इसे भी याद रखें, जो प्रकाश संश्लेषण का पहला सक्रिय स्पेक्ट्रम था वह मोटे तौर पर क्लोरोफिल ए एवं बी के अवशोषण स्पेक्ट्रा से मेल खाता है। आगे बढ़ते हैं। उन्नीसवीं सदी के मध्य तक पादप प्रकाश संश्लेषण की सभी मुख्य विशेषताओं के बारे में पता चल चुका था। जैसे कि पौधे कार्बन डाइऑक्साइड तथा पानी से ऊर्जा मतलब प्रकाश ऊर्जा का उपयोग कर कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं। मतलब जो पौधे हैं वह कार्बन डाइऑक्साइड तथा पानी से प्रकाश ऊर्जा का उपयोग कर कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं। ऑक्सीजन उत्पन्न करने वाले जीवों में प्रकाश संश्लेषण की कुल प्रतिक्रिया को अनुभाविक समीकरण द्वारा प्रस्तुत किया गया है। तो ये प्रकाश संश्लेषण की कुल प्रतिक्रिया जो पहले दी गई थी, जैसे कि यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल से कार्बोहाइड्रेट का निर्माण हो रहा है, ऑक्सीजन निकल रही है। तो जहाँ जो सी एच टू ओ है वो एक कार्बोहाइड्रेट है, जैसे कि ग्लूकोज एक छः मतलब कार्बन शुकर का प्रतिनिधित्व करता है। तो अभी हमने चार वैज्ञानिकों के बारे में पढ़ लिया है। पहले तो हमने जोसेफ प्रिस्टली के बारे में पढ़ा था, फिर जॉन इंजन हाउस के बारे में पढ़ा था, फिर जूलियस वॉन सेच के बारे में पढ़ा था, फिर एंजलमैन के बारे में पढ़ा। अब हम शायद और कोई पांचवें वैज्ञानिक के बारे में, वैज्ञानिक के बारे में पढ़ेंगे। तो एक सूक्ष्म विज्ञानी कार्नेलियस वैन नील के प्रयोग ने प्रकाश संश्लेषण को समझने में मील के पत्थर का काम किया। तो इसे भी याद रखें कि कि जो प्रकाश संश्लेषण को समझने में जो मील के पत्थर का जो काम किया वह एक सूक्ष्म वैज्ञानिक कार्नेलियस वैन नील के प्रयोग ने किया। तो एक सूक्ष्म जीव वैज्ञानिक कार्नेलियस वैन नील के प्रयोग ने प्रकाश संश्लेषण को समझने में मील के पत्थर का काम किया। उसका अध्ययन बैंगनी एवं हरे बैक्टीरिया पर आधारित था। तो इसे भी याद रखें, जो वैन नील ने जो प्रयोग किया था उसका जो अध्ययन था वो बैंगनी एवं <coughs> हरे बैक्टीरिया पर आधारित था। उसने मतलब उन्होंने बताया कि प्रकाश संश्लेषण एक प्रकाश आधारित प्रक्रिया है जिसमें ऑक्सीकरणीय यौगिक से प्राप्त हाइड्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड को अपचयित करके कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं और इसे निम्नलिखित रूप से व्यक्त किया जा सकता है। तो उसने क्या बताया कि प्रकाश संश्लेषण एक प्रकाश आधारित प्रतिक्रिया है जिसमें ऑक्सीकरणीय यौगिक से प्राप्त हाइड्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड को अपचयित करके कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं और इसे निम्नलिखित रूप से व्यक्त किया जा सकता है। तो ये मतलब ये दिया गया है समीकरण। हरे पौधे में एच टू ओ हाइड्रोजन दाता है और ऑक्सीकृत होकर ओ टू देता है। मतलब जो यदि हम कह सकते हैं कि जो पेड़ से जो ऑक्सीजन निकलती है वो जल से निकलती है क्योंकि उसमें जो जल रहता है। तो हरे पौधों में जो जल है वो हाइड्रोजन दाता है और ऑक्सीकृत होकर ऑक्सीजन देता है। कुछ जीव प्रकाश संश्लेषण के दौरान कुछ जीव ऐसे होते हैं जो प्रकाश संश्लेषण के दौरान ऑक्सीजन मुक्त नहीं करते। जब एच टू एस बैक्टीरिया, जब H two H two S नहीं, जब एच टू एस बैंगनी एवं हरे बैक्टीरिया के लिए हाइड्रोजन दाता होता है तो ऑक्सीकरण उत्पाद जीवों के अनुसार सल्फर अथवा सल्फेट होगा, ना कि ऑक्सीजन। इससे उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि हरे पौधे द्वारा निकाली गई ऑक्सीजन जल से आती है, ना कि कार्बन डाइऑक्साइड से। तो जो बैन नील था, बैन नील का मतलब कार्नेलियस बैन बैन नील था, उसने क्या बताया कि जो ऑक्सीजन होती है वो पौधों द्वारा मतलब जो जो ऑक्सीजन निकलती है वो जल से निकलती है, ना कि कार्बन डाइऑक्साइड से। बाद में यह बात रेडियो आइसोटोपिक तकनीक के उपयोग से भी सही प्रमाणित हुई। तो बाद में यह एक रेडियो आइसोटोनिक तकनीक मतलब उपयोग मतलब भी प्रयोग हुआ होगा तो उससे ये बात मतलब और अच्छे से प्रूफ हो गई। इसलिए कुछ मतलब जो कुल प्रकाश संश्लेषण को प्रस्तुत करने वाला जो सही, सही समीकरण है वो ये दिया गया है। सिक्स सी ओ टू और बारह बारह जल के अणु प्रकाश की उपस्थिति में ग्लूकोज, जल एवं ऑक्सीजन का निर्माण करते हैं। इसमें हम देख सकते हैं सिक्स कार्बन डाइऑक्साइड है और बारह जल के अणु हैं। इसमें ग्लूकोज बन रही है सिक्स एच टू ओ और सिक्स ओ टू का निर्माण हो रहा है। सिंपल है। यहाँ जो C six H twelve O six glucose का प्रतिनिधित्व करता है। जल से निकलने वाली ऑक्सीजन को जल से निकलने वाली ऑक्सीजन को रेडियो आइसोटोपिक तकनीक से सिद्ध किया जा चुका है। यह एक एकल क्रिया नहीं है बल्कि बहुचरणीय प्रक्रम का वर्णन है। मतलब ये जो हम देख रहे हैं ना, ये जो अभिक्रिया ये एकल चरण वाली नहीं है, इसमें बहुत से बहुचरणीय प्रक्रम है जिसे प्रकाश संश्लेषण कहते हैं।
और फिर क्या आप यह वर्णन करेंगे कि उपरोक्त ये नहीं है पढ़ना। अब हम आगे देखते हैं प्रकाश संश्लेषण कहाँ संपन्न होता है। अब प्रकाश संश्लेषण कहाँ संपन्न होता है इसके बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे। अध्याय आठ में पढ़ने के बाद निश्चित ही आपका उत्तर होगा हरी पत्तियों में। मतलब जो प्रकाश संश्लेषण है वो हरी पत्तियों में होता है जिसमें वो क्लोरोप्लास्ट होता है। तो आ, आ, आपका निश्चित ही उत्तर होगा कि हरी पत्तियों में, अथवा आप कह सकते हैं क्लोरोप्लास्ट में, निश्चित ही आपका उत्तर सही है। प्रकाश संश्लेषण क्रिया हरी पत्तियों में तो संपादित होती ही है, लेकिन यह पौधे के अन्य सभी भागों में भी होती है। आपने पिछली कक्षाओं मतलब पिछली इकाई में पढ़ा होगा कि पत्तियों में मीजोफिल कोशिकाएं होती हैं, मीजोफिल सेल्स होती हैं, जिनमें अत्यधिक मात्रा में क्लोरो क्लोरोप्लास्ट होता है। तो इसे याद रखें, जो मीजोफिल सेल्स होती हैं, मीजोफिल जो कोशिकाएं होती हैं, इनमें अत्यधिक मात्रा में क्लोरोप्लास्ट होती हैं। समानता जो क्लोरोप्लास्ट है वो मीजोफिल कोशिकाओं की भित्ति के साथ पंक्तिबद्ध होता है, जिससे कि वे इष्टम मात्रा में आपतित प्रकाश प्राप्त कर सकें। अभी क्या है, मतलब ये बताया कि समानता सामान्यतः जो क्लोरोप्लास्ट है वो मीजोफिल कोशिकाओं की भित्ति के साथ पंक्तिबद्ध होता है, जिससे कि वे इष्टतम मात्रा में आपतित प्रकाश प्राप्त कर सकें। आपके विचार से हरित लवक कब अपने सपाट पटल भित्ति के समांतर समांतर पंक्तिबद्ध होते हैं, वे आपतित सूर्य के प्रकाश से कब लंबित होते हैं? पहले हम ये डायग्राम देखते हैं। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी के द्वारा दिखाया गया हरित लवक की काट का मतलब जो क्लोरोप्लास्ट है, हरित लवक है, उसी की ये संरचना है। तो इसके देखो, ये बाह्य झिल्ली है, फिर उसके बाद भीतरी झिल्ली है, फिर पीठिका पटलिका है और ग्रे, ग्रेना है, पीठिका है, राइबोसोम मतलब जी गोल गोल वो है राइबोसोम है, स्टार्च की कणिका, लाइपेट की बूंद। आपने अध्याय एट में क्लोरोप्लास्ट की संरचना के बारे में पढ़ा है। क्लोरोप्लास्ट में एक झिल्ली तंत्र होता है जिसमें ग्रेना होता है, स्ट्रोमा लैमेले होता है और स्ट्रोमा तरल होता है। तो इसे याद रखें कि क्लोरोप्लास्ट में ग्रेना होता है, स्ट्रो स्ट्रोमा लैमेले होता है और स्ट्रोमा तरल होता है। क्लोरोप्लास्ट में सुस्पष्ट समविभाजन होता है। झिल्ली तंत्र प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण करता है, मतलब जो झिल्ली तंत्र होता है वो प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण करता है और एटीपी एवं एनएडीपीएच का संश्लेषण करता है। तो इसे भी याद रखें कि जो झिल्ली तंत्र होता है वो प्रकाश ऊर्जा को तो ग्रहण करता है, फिर ग्रहण करने के बाद एटीपी एवं एनएडीपीएच का संश्लेषण करता है। स्ट्रोमा में एंजाइमेटिक प्रतिक्रिया मतलब प्रतिक्रिया होती है जो शर्करा का संश्लेषण करता है, जो बाद में स्टार्च में परिवर्तित होता है, मतलब हो जाता है। देखो क्या स्ट्रोमा में देखो पहले क्या बताया कि क्या है, आ, हाँ तो पहले तो देखो शर्करा का नहीं, शर्करा नहीं, पहले देखो एटीपी और एनएडीपीएच का संश्लेषण हो गया, फिर बाद में स्ट्रोमा में एंजाइमेटिक प्रतिक्रिया होती है जो शर्करा का संश्लेषण करता है, जो बाद में स्टार्च में परिवर्तित हो जाता है। पहली वाली जो प्रतिक्रिया है वो प्रकाश अभिक्रिया मतलब प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया कहा जाता है, क्योंकि यह पूर्णतः प्रकाश क्योंकि यह पूर्णतः प्रकाश पर आधारित है। दूसरी प्रतिक्रिया प्रकाश अभिक्रिया के उत्पाद पर निर्भर होती है, अर्थात एटीपी तथा एनएडीपीएच, जो सैद्धांतिक रूप में अंधेरे में संपन्न होती है, अतः इसे अप्रकाशीय अभिक्रिया, कार्बन अभिक्रिया कहते हैं। इसमें और विस्तार से पढ़ेंगे। देखो जो फर्स्ट इसमें क्या बताया कि क्लोरोप्लास्ट में एक झिल्ली तंतु होता है जिसमें ग्रेना, स्टोमा लेमले और स्टोमा तरल होता है। क्लोरोप्लास्ट में सुस्पष्ट समविभाजन होता है। झिल्ली तंतु, जो झिल्ली तंतु होता है वो प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण करता है और एटीपी एवं एनएडीपीएच का संश्लेषण करता है। तो कुल मिलाकर ये प्रकाश आधारित अभिक्रिया हो गई, क्योंकि इसमें देखो प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण कर रहा है और एटीपी और एनएडीपीएच बन रहा है, तो एटीपी और एनएडीपीएच का संश्लेषण ही प्रकाश अभिक्रिया कहलाता है। अब दूसरी जो स्टोमा में हो रही है वो अप्रकाश अभिक्रिया है, क्योंकि वो एक एंजाइमेटिक अभिक्रिया है जो शर्करा का संश्लेषण करता है और बाद में स्टार्च में परिवर्तित होता है। तो इसमें पहली वाली जो प्रतिक्रिया है वो प्रकाश अभिक्रिया है, क्योंकि यह पूर्णतः प्रकाश पर आधारित है। दूसरी जो प्रतिक्रिया है प्रकाश अभिक्रिया के उत्पाद पर निर्भर करती है, अर्थात एटीपी तथा एनएडीपीएच, जो सैद्धांतिक रूप से अंधेरे में संपन्न होती है, अतः इसे अप्रकाश अभिक्रिया या कार्बन अभिक्रिया कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे प्रकाश संश्लेषण में कितने प्रकार के वर्णक होते हैं। जब आप किसी पौधे को देख रहे होते हैं तो क्या कभी आश्चर्य हुआ है कि उसी पौधे में पत्तियों के हरे रंग में सूक्ष्म अंतर क्यों और कैसे हैं? हम इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए किसी भी हरे पादप के पर्ण वर्णकों को पेपर क्रोमेटोग्राफी द्वारा अलग कर सकते हैं। क्रोमेटोग्राफी से पता लगता है कि पत्तियों में स्थित वर्णक के कारण जो हरापन दिखाई देता है वह किसी एक वर्णक के कारण नहीं बल्कि चार वर्णकों chlorophyll A, chlorophyll B, xanthophyll और कार्टिनोइड्स के कारण होता है। तो इसे याद रखें कि जो पत्तियों में जो उसका हरा रंग होता है, हरा वर्णक होता है, वह किसी एक वर्णक के कारण नहीं होता बल्कि चार वर्णक, उसमें चार वर्णक होते हैं, chlorophyll A, chlorophyll B, xanthophyll और कार्टिनोइड। इसमें जो क्लोरोफिल ये है वो चमकीला अथवा नीला हरा होता है, चमकीला <coughs> या नीला हरा। क्लोरोफिल बी जो होता है वो पीला हरा होता है, पीला और हरा। और जो जैंथोफिल होता है वो पीला ही होता है, और जो कार्टिनोइड्स होता है वो पीले से नारंगी पीला। तो इनको याद रखें, क्लोरोफिल चमकीला अथवा नीला हरा, क्लोरोफिल बी पीला हरा, जैंथोफिल पीला और पीला नहीं पीला, और जो कार्टिनोइड्स हैं वो पीले से नारंगी पीला। तो ये इन चार वर्णकों के कारण जो पत्ती का हरा रंग होता है वो इन्हीं के कारण होता है। आइए आप देखें प्रकाश संश्लेषण के विभिन्न वर्णकों की क्या भूमिका है।
तो पहले हम ये डायग्राम देखते हैं। देखिए इसमें क्लोरोफिल ए भी है, क्लोरोफिल बी भी है और कैरोटीनॉइड्स भी है। तो इसमें जो सबसे अधिक मात्रा में, में है जो नीला हरा है, मतलब जो नीला हरा होता है वो क्लोरोफिल ए होता है, और जो पीला हरा होता है वो क्लोरोफिल बी होता है, और जेंथोफिल पीला होता है, और जो कैरोटीनॉइड्स होता है वो पीले से नारंगी पीला होता है। तो ये देखो इसमें सबसे अधिक जो मात्रा हमें लग रही है वो क्लोरोफिल ए की है, और फिर उससे कम क्लोरोफिल बी की और कैरोटीनॉइड्स की उससे भी कम है। वर्णक वे पदार्थ मतलब जो वर्णक होते हैं, वर्णक वे पदार्थ हैं जिनमें प्रकाश की विशिष्ट तरंग दैर्ध्य को अवशोषित करने की क्षमता होती है। तो इसे याद रखें कि वर्णक वे पदार्थ है जिनमें प्रकाश की विशिष्ट तरंग दैर्ध्यों को अवशोषित करने की क्षमता होती है। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि विश्व में कौन सा पादप वर्णक सर्वाधिक है? आइए मतलब सर्वाधिक हमने देखा अभी मतलब उस डायग्राम में कि क्लोरोफिल जो ये था वो सबसे अधिक मतलब दिख रहा था। तो आइए आप क्लोरोफिल ये वर्णक को ग्राफ में विभिन्न तरंग दैर्ध्यों में प्रकाश अवशोषण का अध्ययन अरे अध्ययन करें। आप स्पष्टता प्रकाश के दृश्य स्पेक्ट्रम की तरंग दैर्ध्यता एवं विबग्योर से परिचित हैं। तो ये हमने अभी देखा था ना, ये डायग्राम, ये उसी का उसी डायग्राम के बारे में बोल रहा है। तो इसमें जो क्लोरोफिल ये है वो सबसे अधिक है, और जो उससे कम बी और कैरोटीनॉइड उससे कम। तो अब आप चित्र में मतलब देखे हैं, हमने देख लिया है, जिसमें उन्हें तरंग दैर्ध्यों को दिखाया गया है जहाँ पर पादप में अधिकतम प्रकाश संश्लेषण होता है। क्या आप देख रहे हैं कि तरंग दैर्ध्य क्लोरोफिल ये अर्थात नीला अथवा लाल क्षेत्र में अवशोषण करता है, जो लाल करता है, मतलब जो क्लोरोफिल ये है वो नीले तथा लाल क्षेत्र में अवशोषण करता है। उस क्षेत्र में प्रकाश संश्लेषण की जो दर है वो अधिकतम है। अतः हम कह सकते हैं कि क्लोरोफिल ये प्रकाश संश्लेषण के लिए एक प्रमुख वर्णक है। चित्र में मतलब देखने पर हम कह सकते हैं कि जो क्लोरोफिल ये है मतलब वही सबसे अधिक मात्रा में। अब हम आगे बढ़ेंगे। ये ग्राफ एक साथ यह बता रहे हैं कि अधिकतम प्रकाश संश्लेषण स्पेक्ट्रम के नीले एवं लाल क्षेत्र में संपन्न होती है और प्रकाश संश्लेषण स्पेक्ट्रम की अंतरंग दैर्ध्य पर भी संपन्न होती है। आइए देखें कि यह कैसे होता है। यद्यपि क्लोरोफिल ये प्रकाश को अवशोषित करने करने का मुख्य वर्णक है, फिर भी अन्य थाइलेकॉइड में वर्णक जैसे क्लोरोफिल बी, जेंथोफिल तथा कैरोटिन, जिन्हें सहायक वर्णक कहते हैं। तो कैरोटीनॉइड्स या कैरोटिन एक ही बात है। तो ये जो क्लोरोफिल बी होती है, जेंथोफिल होता है, कैरोटिन या कैरोटीनॉइड्स होता है, ये सहायक वर्णक होते हैं क्लोरोफिल ए के।
ये क्या करते हैं, जो सहायक वर्णक होते हैं वे प्रकाश को अवशोषित करते हैं तथा अवशोषित ऊर्जा को क्लोरोफिल ए में स्थानांतरित कर देते हैं। मतलब ये उसकी सहायता करते हैं क्लोरोफिल ए की। ये क्या करते हैं, प्रकाश को अवशोषित करते हैं और अवशोषित ऊर्जा को क्लोरोफिल ए में स्थानांतरित कर देते हैं। वास्तव में वर्णक न होकर प्रकाश संश्लेषण को प्रेरित करने वाली उपयोगी तरंग दैर्ध्य के क्षेत्र को बढ़ाते हैं, बल्कि ये क्लोरोफिल ए को फोटो ऑक्सीडेशन से भी बचाते हैं। तो इसे भी याद रखें कि ये जो सहायक वर्णक हैं क्लोरोफिल बी, जैंथोफिल और कैरोटीन, ये वास्तव में वर्णक ना मतलब वास्तव में ये वर्णक ना केवल वर्णक वास्तव में ये वर्णक ना केवल प्रकाश संश्लेषण को प्रेरित करने वाली उपयोगी तरंग दैर्ध्य के क्षेत्र को बढ़ाते हैं, बल्कि ये क्लोरोफिल ए को फोटो ऑक्सीडेशन से भी बचाते हैं। अब नेक्स्ट हम देखेंगे प्रकाश अभिक्रिया क्या है। ये चैप्टर मतलब बहुत गहराई से समझना पड़ता है, ऐसे समझ में नहीं आता है, तो इसको बहुत मतलब दो तीन बार बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ता है। तो हम देखते हैं प्रकाश अभिक्रिया क्या है। प्रकाश अभिक्रिया अथवा प्रकाश रसायन चरण में प्रकाश अवशोषण, जल विघटन, ऑक्सीजन निष्कर्षण तथा उच्च ऊर्जा रसायनों माध्यमिकों जैसे एटीपी तथा एनएडीपीएच का निर्माण शामिल है। तो इसे याद रखें कि जो प्रकाश अभिक्रिया है उसमें निम्न चरण है, जैसे कि पहला क्या है, प्रकाश का अवशोषण, फिर जल का विघटन, जल का विघटन होगा तो ऑक्सीजन निकलेगी तो ऑक्सीजन का निष्कासन, फिर उच्च ऊर्जा रसायन जैसे कि एटीपी तथा एनएडीपीएच का निर्माण शामिल है। इस प्रक्रिया में अनेक प्रोटीन कॉम्प्लेक्स सम्मिलित होती हैं। यहाँ वर्णक दो सुस्पष्ट प्रकाश रसायन light harvesting complex L H C जिन्हें पी एस फर्स्ट तथा पी एस सेकंड कहते हैं, मतलब फोटो सिस्टम फर्स्ट तथा फोटो सिस्टम सेकंड कहते हैं। तो जो light harvesting complex L S C होते हैं उन्हें पी एस फर्स्ट एवं पी एस सेकंड कहते हैं। इसमें मतलब ही घटित होता है। इन्हें खोज के क्रम में ये नाम दिए गए हैं, ना कि प्रकाश अभिक्रिया के दौरान उनके काम करने का अनुक्रम है। तो इसे भी याद रखें, जो इन्हें पी एस फर्स्ट और जो पी एस सेकंड जो नाम दिए गए हैं, इन्हें खोज के खोज के क्रम में ये नाम दिए गए हैं कि मतलब ये पहले खोजा गया ये बाद में, तो इन्हें ये खोज के क्रम में नाम दिए गए हैं, ना कि प्रकाश अभिक्रिया के दौरान उनके काम करने के अनुक्रम में। तो इसे याद रखें। एल एस सी जो होते हैं वो प्रोटीन से आबद्ध हजारों वर्णक अणुओं से बने होते हैं। प्रत्येक फोटो सिस्टम में सभी वर्णक होते हैं सिवाय क्लोरोफिल ए के एक अणु के। तो इसे याद रखें, पहले तो ये याद रखें कि जो मतलब जो फोटो सिस्टम होता है उसमें सभी वर्णक होते हैं सिवाय क्लोरोफिल ए के एक अणु के, तथा एल एस सी का ये निर्माण करते हैं जिन्हें एंटेनी कहते हैं। ये वर्णक विभिन्न तरंग दैर्ध्यों के प्रकाश को अवशोषित कर प्रकाश संश्लेषण को अधिक दक्ष बनाते हैं। क्लोरोफिल ए का एक अकेला अणु अभिक्रिया केंद्र बनाना है, मतलब जो क्लोरोफिल ए का जो एक अकेला जो अणु होता है उसका काम क्या है, अभिक्रिया का केंद्र बनाना। दोनों फोटो सिस्टम में प्रतिक्रिया केंद्र पृथक होते हैं।
पी एस फ़र्स्ट में अभिक्रिया केंद्र क्लोरोफिल ए का अवशोषण 700 एनएम पर होता है। मतलब जो पी एस फ़र्स्ट होता है उसमें अभिक्रिया केंद्र क्लोरोफिल ए का जो अवशोषण सी शीर्ष है वो 700 एनएम पर होता है, अतः इसे पी सात सौ कहते हैं। पी एस सेकंड में जो अवशोषण शीर्ष है वो 680 एनएम पर होता है, अतः इसे पी छः सौ अस्सी कहते हैं। तो इसे याद रखें, जो पी एस फ़र्स्ट होता है वह उसमें सात सौ पी ए पी होता है और जो पी एस सेकंड होता है उसमें छः सौ अस्सी एन एम वाला, मतलब छः सौ अस्सी वाला होता है। अब आगे नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉन परिवहन। इलेक्ट्रॉन परिवहन कैसे होता है देखते हैं। इलेक्ट्रॉन परिवहन फोटोसिस्टम सेकंड में अभिक्रिया केंद्र में मौजूद, मतलब फोटोसिस्टम मतलब पी एस सेकंड में अभिक्रिया केंद्र में मौजूद क्लोरोफिल ये 680 एनएम वाले लाल प्रकाश को अवशोषित करता है। मतलब जो पी एस सेकंड होगा वो अभिक्रिया केंद्र में मौजूद क्लोरोफिल ए 680 एनएम वाले लाल प्रकाश को अवशोषित करता है, जिससे इलेक्ट्रॉन उत्तेजित होकर परमाणु नाभिक से दूर चला जाता है। इसे, इस इलेक्ट्रॉन को एक इलेक्ट्रॉन ग्राही ले लेता है और इन्हें इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम जिसमें साइट्रोम साइट्रोक्रोम होते हैं उस, उस पर पहुंचा दिया जाता है। इलेक्ट्रॉन की यह गति अधोगामी होती है जो अप, अपो अपचय मतलब अपचय नहीं रेडॉक्स कह दो तो रेडॉक्स विभव मापन के रूप में है। मतलब ये जो अधोगामी गति है ये रेडॉक्स विभव मापन के रूप में होती है। जब इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला से इलेक्ट्रॉन गुजरते, मतलब जब इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला से इलेक्ट्रॉन गुजरते हैं तब उनका उपयोग नहीं होता है। मतलब जब गुजर रहे हैं तब इनका उपयोग नहीं होता, बल्कि इन्हें उन्हें पी एस मतलब फोटो सिस्टम पी एस फ़र्स्ट के वर्णकों को दे दिया जाता है। तो मतलब ये गुजरते हैं, जब ये एक इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला से गुजरते हैं तब इनका यूज़ नहीं होता है, बल्कि उन्हें पी एस फ़र्स्ट के वर्णकों को दे दिया जाता है। इसके साथ ही साथ पी एस फ़र्स्ट का अभिक्रिया केंद्र के इलेक्ट्रॉन भी लाल प्रकाश की 700 एन एम तरंग दैर्ध्य को अवशोषित कर उत्तेजित होता है। जो पी एस फ़र्स्ट का जो अभिक्रिया केंद्र है उसके इलेक्ट्रॉन भी लाल प्रकाश की 700 एन एम तरंग दैर्ध्य को अवशोषित कर उत्तेजित होता है और यह अन्य ग्राही अणु में जिसका रेडॉक्स विभव अधिक हो वहाँ स्थानांतरित हो जाता है। ये इलेक्ट्रॉन्स पुनः अधोगामी गति करते हैं, परंतु इस बार वे ऊर्जा से प्रचुर एनएडीपी अणु की ओर जाते हैं और ये इलेक्ट्रॉन एनएडीपी को अपचयित कर NADPH plus H plus H मतलब NADPH plus H plus को बनाते हैं। क्या करते हैं देखो, ये इलेक्ट्रॉन पुनः अधोगामी गति करते हैं, अधोगामी, परंतु इस बार भी ऊर्जा के प्रचुर एनएडीपी अणु की ओर जाते हैं और ये इलेक्ट्रॉन्स एनएडीपी को अपचित कर NADPH plus H plus को बनाते हैं। इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण की यह सारी योजना पी एस सेकेंड से शुरू होकर शिखरों परिग्राही की ओर इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला से होती हुई पी एस फर्स्ट तक इलेक्ट्रॉन की उत्तेजना अन्य ग्राही में स्थानांतरण और अंत में अधोगामी होकर एनएडीपी को अपचयित कर NADPH plus H plus के बनने तक होती है। तो ये जो पूरी जो इलेक्ट्रॉन की जो स्थानांतरण की जो सारी योजना है, ये हमने देखी थी कि यहाँ ये पी एस पी एस मतलब फोटो सिस्टम सेकंड से शुरू हो रही थी। तो इसमें यही बताया गया है कि कि इलेक्ट्रॉनिक के स्थानांतरण की ये सारी योजना पी एस सेकंड से शुरू होकर शिखरों परिग्राही की ओर इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला से होते हुए पी एस फर्स्ट तक इलेक्ट्रॉन की उत्तेजना, अन्य ग्राही में स्थानांतरण और अंत अतः अंतः में अधोगामी होकर N A D P N A D P को अपचित कर N A D P H plus H plus के बनने तक होती है। और यह जो सारी योजना है वो जेड के आकार की होती है, इसलिए इसे जेड स्कीम कहते हैं। और यह आकृति तब बनती है जब सभी वाहक क्रमानुसार एक रेडॉक्स विभव माप पर हों। तो इसे भी याद रखें कि जो ये जेड स्कीम है, इसकी आकृति तभी मतलब तब बनती है जब सभी वाहक क्रमानुसार एक रेडॉक्स विभव माप पर हों। तो ये प्रकाश अभिक्रिया की जेड स्कीम दी गई है, ये जेड स्कीम है। ये देख सकते हैं ये फोटो सिस्टम मतलब पी एस सेकंड है और ये पी एस फर्स्ट है और ये इलेक्ट्रॉन परिवहन समूह एल एस सी कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहे हैं और ये N A D P S से N A D P H बना रहे हैं। तो ये प्रकाश है, एल एस सी है, तो मतलब इस डायग्राम में उसको बताया गया है सब क्रिया को। अब हम नेक्स्ट देखेंगे जल का विघटन। अभी तो मतलब हमने प्रकाश अभिक्रिया में क्या देखा था, मतलब प्रकाश अभिक्रिया में जो चरण थे वो पहला था तो पहला था प्रकाश अवशोषण था, फिर नेक्स्ट था जल का विघटन, फिर ऑक्सीजन का निष्कासन और फिर उच्च ऊर्जा रसायन माध्यमों का निर्माण। तो अब हम देखेंगे जल का विघटन, जल का विघटन किस प्रकार होता है। अब आप पूछेंगे कि पी एस सेकंड कैसे इलेक्ट्रॉन की आपूर्ति निरंतर करता है। वे इलेक्ट्रॉन जो फोटो सिस्टम सेकंड में निकलते हैं उनकी जगह निश्चित ही दूसरों को लेनी चाहिए। जल विघटन का संबंध पी एस सेकंड से है, तो इसे याद रखें कि जो जल का विघटन मतलब जो जल विघटन का जो संबंध है वो पी एस सेकंड से है, ना कि पी एस फर्स्ट से है। तो इसको याद रखें, जल विघटन का जो संबंध है वो पी एस मतलब पी एस सेकंड से है। जल एच प्लस ओ तथा इलेक्ट्रॉन में विघटित होता है, मतलब जल है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में विघटित होता है, इससे ऑक्सीजन उत्पन्न होती है जो प्रकाश संश्लेषण का एक शुद्ध उत्पाद है। तो इसे याद रखें, जो ऑक्सीजन है वो प्रकाश संश्लेषण का एक शुद्ध उत्पाद शुद्ध उत्पाद है। फोटो सिस्टम फर्स्ट फर्स्ट से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन, जो फोटो सिस्टम फर्स्ट से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन हैं वो फोटो सिस्टम सेकंड से उपलब्ध कराए जाते हैं। तो अब समझ में आया कि जो फोटो सिस्टम फर्स्ट फर्स्ट से निकलने वाले जो इलेक्ट्रॉन हैं वो फोटो सिस्टम सेकंड से उपलब्ध कराए जाते हैं।
यहाँ हम देख सकते हैं कि जल का विघटन हो, हो रहा है तो H प्लस आयन भी निकल रहे हैं और ऑक्सीजन का भी निष्कासन हो रहा है। हमें यह अच्छी प्रकार जान लेना चाहिए कि जल का जो विघटन है वो पी एस सेकंड से संबंधित है, जो थाइलेकॉइड की झिल्ली की भीतरी ओर हो रहा होता है। तो मतलब जो जल का विघटन होता है वो पी एस सेकंड से तो संबंधित है ही, और ये जो विघटन होता है ये थाइलेकॉइड की झिल्ली की भीतरी ओर होता है। तब इस दौरान बनने वाले, ये क्वेश्चन नहीं पढ़ना। अब आगे पढ़ते हैं, चक्रीय एवं अचक्रीय फोटोफॉस्फोरिलेशन क्या है। मतलब जो चक्रीय और अचक्रीय फोटोफॉस्फोरिलेशन होता है वह क्या है, तो उसके बारे में हम विस्तार से पढ़ते हैं। थोड़ा मैं इस चैप्टर को देख ले रहे हैं कितना बड़ा है, पढ़ते हैं, कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं है चैप्टर, दो पार्ट में पर कंप्लीट होगा। अब हम देखेंगे चक्रीय एवं अचक्रीय फोटो फॉस्फो फॉस्फोरिलेशन। जीवों में ऑक्सीकरणीय पदार्थों से ऊर्जा निकालने तथा उसे बंद ऊर्जा के रूप में संचित करने की क्षमता होती है। मतलब जो जीव होते हैं, सजीव होते हैं, मतलब जो लिविंग होते हैं, तो जीवों में ऑक्सीकरणीय पदार्थों से ऊर्जा निकालने तथा उसे बंद ऊर्जा के रूप में संचय करने की क्षमता होती है। विशेष पदार्थ जैसे एटीपी इस ऊर्जा को अपने रासायनिक बंध में संजोए रखती है। कोशिकाओं द्वारा जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में एटीपी के जो संश्लेषण की प्रक्रिया है उसी को उसी को ही फॉस्फोरिलेशन कहते हैं। तो कोशिकाओं द्वारा मतलब माइटोकॉन्ड्रिया तथा क्लोरोप्लास्ट में एटीपी के जो संश्लेषण की जो प्रक्रिया है उसी को ही हम फॉस्फोरिलेशन कहते हैं। फोटोफॉस्फोरिलेशन वह प्रक्रिया है, मतलब जो फोटोफॉस्फोरिलेशन है वह वह प्रक्रिया है जिसमें प्रकाश की उपस्थिति में एडीपी तथा अकार्बनिक फॉस्फेट से एटीपी का संश्लेषण होता है। तो जो फोटो फॉस्फोरिलेशन या जो चक्रीय जो फॉस्फोरिलेशन वाली जो अभिक्रिया है वह मतलब वह है जिसमें प्रकाश की उपस्थिति में एडीपी से अकार्बनिक फॉस्फेट से मतलब एटीपी तथा अकार्बनिक फॉस्फेट से एटीपी का संश्लेषण होता है। जब दो फोटो सिस्टम क्रमिक कार्य करते हैं जिसमें पी एस सेकंड पहले और पी एस फर्स्ट दूसरे क्रम में कार्य करे तो इस प्रक्रिया को अचक्रीय फोटो फॉस्फोरिलेशन कहते हैं। तो सिंपल है, चक्रीय फोटोफॉस्फोरिलेशन वाली जो क्रिया है उसमें एडीपी तथा अकार्बनिक फॉस्फेट से एटीपी का निर्माण हो रहा था, जबकि जो अचक्रीय फोटोफॉस्फोरिलेशन वाली जो क्रिया है उसमें उसमें जो पीएस सेकंड वो पहले तथा जो पीएस फर्स्ट है वो दूसरे क्रम में कार्य कर रहा था, तो इस प्रक्रिया को हम अचक्रीय फोटोफॉस्फोरिलेशन कहते हैं। सिंपल है, अच्छे से समझ सकते हैं। अब ये दोनों फोटो मतलब आ, मतलब ये दोनों फोटो सिस्टम एक इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला से जुड़े होते हैं। मतलब ये जो ये जो दोनों फोटो सिस्टम होती है वो एक इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला से जुड़ मतलब जुड़े होते हैं, जैसे कि पहले जेड स्कीम में हम देख चुके हैं। एटीपी तथा एनएडीपीएच प्लस एच प्लस दोनों ही इस प्रकार के इलेक्ट्रॉन परिवहन द्वारा संश्लेषित होते हैं। मतलब जो एटीपी तथा जो एनएडीपीएच होते हैं वो दोनों ही इस प्रकार के इलेक्ट्रॉन परि इलेक्ट्रॉन प्रवाह द्वारा संश्लेषित होते हैं। जब केवल पीएस फर्स्ट क्रियाशील होता है तब इलेक्ट्रॉन फोटो सिस्टम में ही घूमता रहता है और फॉस्फोरिलेशन इलेक्ट्रॉन चक्रीय प्रवाह के कारण होता है। और जो <coughs> फोटो फॉस फोटो नहीं और फॉस्फोरिलेशन जो होता है वो वह इलेक्ट्रॉन चक्रीय प्रभाव के कारण होता है। यह प्रभाव संभवतः स्ट्रोमा लैमिली में हो में होती है। ग्रेना की झिल्ली अथवा लैमिला में पीएस फर्स्ट तथा पीएस सेकंड दोनों ही होती है। मतलब जो इसमें क्या बताया गया कि, कि जो स्ट्रोमा लैमिली था ना उसमें केवल पीएस फर्स्ट होता है, लेकिन जो ग्रेना की झिल्ली तथा जो लैमिला की जो झिल्ली होती है उसमें पीएस फर्स्ट एवं सेकंड दोनों ही होते हैं। जबकि स्ट्रोमा लैमिली झिल्लियों में पीएस सेकंड एवं एनएडीपी रिडक्टेस एंजाइम नहीं होते हैं। ठीक है, मतलब जो स्ट्रोमा लैमिले होता है तो इसको भी याद रखें कि इसमें ना तो पीएस सेकंड होता है और ना ही एनएडीपीएच रिडक्टेस एंजाइम। लेकिन जो ग्रेना ग्रेना की झिल्ली और जो लैमिला होता है उसमें पीएस फर्स्ट भी होता है सेकंड भी होता है। लेकिन जो स्ट्रोमा लैमिली होता है उसकी झिल्लियों में पीएस सेकंड एवं एनएडीपी रिडक्टेस एंजाइम नहीं होते। उत्तेजित इलेक्ट्रॉन एनएडीपी में पारित नहीं होता, बल्कि वापस पीएस फर्स्ट कॉम्प्लेक्स में इलेक्ट्रॉन प्रवाह श्रृंखला द्वारा चक्रित होता रहता है। अतः चक्रीय प्रवाह में केवल एटीपी का संश्लेषण होता है। तो इसे भी याद रखें कि जो चक्रीय प्रवाह होता है उसमें केवल एटीपी का संश्लेषण होता है, ना कि एनएडीपीएच प्लस एच प्लस का। चक्रीय फोटोफॉस्फोरिलेशन तब हुई मतलब तभी होता है जब उत्तेजना के लिए प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य वो 680 एनएम से अधिक हो, मतलब 700 एनएम वाले पर ही यह होता है। तो चक्रीय फोटोफॉस्फोरिलेशन तभी होता है जब उत्तेजना के लिए प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य है वो 680 एनएम से अधिक हो। अब नेक्स्ट टॉपिक है रसोपरासरणीय परिकल्पना। रसोपरासरणीय परिकल्पना पढ़ते हैं पढ़ते हैं ये मतलब इस टॉपिक इस पार्ट का तो मतलब ये लास्ट टॉपिक पढ़ते हैं, फिर फिर सेकंड पार्ट हम नेक्स्ट लेक्चर से स्टार्ट करेंगे। तो हम देखते हैं रसोपरासरणीय परिकल्पना केमियोस्मोटिक हाइपोथेसिस।
आइए अब यह समझने का प्रयत्न करें कि क्लोरोप्लास्ट में एटीपी कैसे संश्लेषित होता है। इस प्रक्रम का वर्णन रसोपरासरणीय परिकल्पना द्वारा कर सकते हैं। श्वसन की भांति ही प्रकाश संश्लेषण में भी एटीपी का संश्लेषण एक झिल्लिका के आर पार प्रोटॉन प्रवणता के कारण होता है। तो इसे याद रखें कि श्वसन के भांति ही प्रकाश संश्लेषण में भी एटीपी का संश्लेषण एक झिल्लिका के आर पार प्रोटॉन प्रवणता के कारण होता है। यहाँ पर ये जो झिल्लिकाएं हैं वो थाइलेकॉइड की होती हैं। यहाँ पर एक अंतर यह है कि प्रोटॉन झिल्लिका के अंदर की ओर अर्थात अवकाशिका ल्यूमेन में संचित होती हैं और श्वसन में प्रोटॉन माइटोकॉन्ड्रिया की अंतरा झिल्ली अवकाशिका में संचित होती हैं जब इलेक्ट्रॉन ईटीएस से गुजरते हैं। मतलब ये अध्याय चौदह में हम श्वसन के बारे में पढ़ेंगे तो ये बता रहा है अध्याय चौदह में। तो इसमें क्या बताया गया है कि मतलब इनमें ये अंतर ये है कि मतलब प्रकाश संश्लेषण और श्वसन में ये अंतर है कि इसमें मतलब जो प्रकाश संश्लेषण है यहाँ पर एक अंतर यह है कि प्रोटॉन झिल्लिका के अंदर की ओर अर्थात अवकाश का ल्यूमेन में संचित होता है, जबकि जो श्वसन है उसमें प्रोटॉन माइटोकॉन्ड्रिया की अंतरा झिल्ली आपको अब अब कोशिका में संचित होता है जब जो इलेक्ट्रॉन है वो ईटीएस से गुजरते हैं। अब नेक्स्ट आगे पढ़ेंगे। आइए यह समझे कि किन कारणों से प्रोटॉन प्रवणता झिल्लिका के आर पार होती है। हमें पुनः उन प्रक्रियाओं पर ध्यान देना होगा जो इलेक्ट्रॉन की सक्रियता और उनके परिवहन के समय संपन्न होता है, ताकि उन चरणों को सुनिश्चित किया जा सके जिनके कारण प्रोटॉन प्रवणता का विकास होता है। देखते हैं, चूंकि जल के अणु का विघटन झिल्लिका के अंदर की तरफ होता है, अर्थात जल के विघटन से उत्पन्न हाइड्रोजन आयन अथवा प्रोटॉन <coughs> थाइलोकोइड थाई क्या हो गया यार, हाँ, चूंकि जल के अणु का विघटन झिल्लिका के अंदर की तरफ होता है, अतः जल के विघटन से उत्पन्न हाइड्रोजन आयन अथवा प्रोटॉन थाइलेकोइड अवकाशिका में संचित होते हैं। जैसे ही इलेक्ट्रॉन फोटोसिस्टम के माध्यम से गति करते हैं, प्रोटॉन झिल्लिका के पार चला जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन का प्राथमिक ग्राही जो कि झिल्लिका के बाहर की ओर स्थित होता है, यह अपने इलेक्ट्रॉन को एक इलेक्ट्रॉन वाहक को स्थानांतरित नहीं करता, बल्कि यह हाइड्रोजन को वाहक करता है। अतः इलेक्ट्रॉन प्रवाह के समय यह अणु स्ट्रोमा से एक प्रोटॉन को ले लेता है। जब यह अणु अपने इलेक्ट्रॉन को झिल्लिका के भीतरी ओर स्थित इलेक्ट्रॉन वाहक को देता है, तब प्रोटॉन के अंदर मतलब अंदर अंदर की ओर अथवा झिल्लिका के अवकाशिका की ओर ये मुक्त होता है। एनएडीपी रिडक्टेज एंजाइम झिल्ली के स्ट्रोमा की ओर होता है, मतलब जो एनएडीपी रिडक्टेज एंजाइम है वो झिल्लिका के स्ट्रोमा के अंदर की ओर होता है। पीएस फर्स्ट के इलेक्ट्रॉन ग्राही से आने वाले इलेक्ट्रॉन्स के साथ साथ प्रोटॉन एनएडीपी एनएडीपी को एनएडीपीएच और प्लस एच प्लस में अपचयित करने के लिए आवश्यक होता है। ये प्रोटॉन स्ट्रोमा पीठिका में ही आते हैं, मतलब में से ही, मतलब स्ट्रोमा पीठिका से ही आते हैं इलेक्ट्रॉन। ये डायग्राम दिया गया है, इस डायग्राम को तो मतलब कोई अच्छे टीचर ही समझ पाएगा क्योंकि इसे समझाने के लिए बहुत समय मतलब इसे टीचर ही समझा सकता है कि स्टूडेंट स्टूडेंट भी समझा सकता है, लेकिन ये आपको ऐसे समझ में नहीं आएगा जब तक टीचर इसके बारे में और अच्छे से डिटेल में नहीं पढ़ाएँगे तब तक ये समझ में नहीं आएगा। तो इसको तो टीचर के द्वारा ही अच्छे से समझा जा सकता है। तो हम आगे बढ़ेंगे। अतः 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 क्लोरोप्लास्ट में स्थित स्ट्रोमा में प्रोटॉन की संख्या घटती है, जबकि जो ल्यूमेन अवकाश क्या होती है उसमें प्रोटॉन का संचय होता है। इस प्रकार यह थाइलेकॉइड झिल्ली के आर पार एक प्रोटॉन प्रवणता उत्पन्न होती है और साथ ही साथ ल्यूमेन में में पीएच भी कम हो जाता है। देखो क्लोरोप्लास्ट में स्थित स्ट्रोमा में प्रोटॉन की संख्या घटती है, जबकि जो ल्यूमेन होती है अवकाशिका होती है उसमें प्रोटॉन का संचय होता है। इस प्रकार यह थाइलेकॉइड <clears throat> झिल्ली के आर पार एक प्रोटॉन प्रवणता उत्पन्न होती है और साथ ही साथ ल्यूमेन में पीएच भी कम हो जाता है। हमारे लिए प्रोटॉन प्रवणता इतना महत्वपूर्ण क्यों है? यह भी बोल रहा है कि हमारे लिए हमारे लिए जो प्रोटॉन प्रवणता है वो इतना महत्वपूर्ण क्यों है? प्रोटॉन प्रवणता इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रवणता टूटने पर एटीपी का संश्लेषण होता है और ऊर्जा मुक्त होती है। मतलब इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रवणता टूटने पर ही एटीपी का संश्लेषण होता है और ऊर्जा मुक्त होती है। यह प्रवणता इसलिए भंग होती है क्योंकि प्रोटॉन झिल्लिका में मौजूद एटीपी सिंथेज के पारगमन पारगमन वाहिका सी एफ जीरो के माध्यम से स्ट्रोमा में गतिशील होता है। आपने अध्याय ट्वेल्थ में एटीपी तथा एन एटीपी तथा एटीपी सिंथेज एंजाइम के बारे में पढ़ा है। आपको याद होगा कि एटीपी सिंथेज में दो भाग होते हैं। इसमें एक एफ जीरो कहलाता है जो झिल्लिका में अंतः स्थापित रहता है तथा एक पारगमन झिल्लिका चैनल की रचना करता है जो कि झिल्लिका के आर पार प्रोटॉन के विसरण को आगे बढ़ाता है। और इसका दूसरा भाग एफ वन कहलाता है और थाइलेकोइड की बाहरी सतह से स्ट्रोमा की ओर होता है होती है पर ऊर्ध्व के रूप में होता है। प्रवणता का भंजन पर्याप्त ऊर्जा प्रदान करता है जिसके कारण एटीपी सिंथेज के कण एफ वन में संरूपण परिवर्तन आता है जिससे कि एंजाइम ऊर्जा से प्रचुर एटीपी का संश्लेषण कर सकें। तो ये समझ में नहीं आया, मतलब नहीं आया। अब मतलब फिर से पढ़ते हैं। हमारे लिए प्रोटीन प्रवणता इतना इतनी महत्वपूर्ण क्यों है? इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रवणता टूटने पर एटीपी का संश्लेषण होता है, ऊर्जा मुक्त होती है और यह प्रवणता इसलिए भंग होती है, ये हमें समझना है। तो यह प्रवणता इसलिए भंग होती है क्योंकि प्रोटॉन झिल्लिका में मौजूद प्रोटॉन झिल्लिका में मौजूद एटीपी सिंथेस के पारगमन वाहिका सी एफ जीरो के माध्यम से स्ट्रोमा में गतिशील होता है। फिर क्या है, एटीपी एटीपी सिंथेस, मतलब आपको याद होगा कि एटीपी सिंथेस में दो भाग होते हैं, एक तो एफ जीरो और एफ वन होता है। तो इसमें एक जो भाग होता है वो एफ जीरो कहलाता है जो झिल्लिका में अंतः स्थापित होता है तथा एक पारगमन झिल्लिका चैनल की रचना करता है। और क्या करता है, एक पारगमन झिल्लिका चैनल की रचना करता है जो कि झिल्लिका के आर पार प्रोटॉन के विसरण को आगे बढ़ाता है। इसका दूसरा भाग एफ वन कहलाता है और थाइलेकोइड की बाहरी सतह जो स्टोमा की ओर होती है पर ऊर्ध्व के रूप में होता है। मतलब जो एफ जीरो होगा वो झिल्लिका में अंतःस्थापित होगा, मतलब अंदर की ओर होगा। लेकिन इसका जो दूसरा भाग एफ वन होता है यह थाइलेकोइड की बाहरी सतह जो स्ट्रोमा की ओर होती है पर ऊर्ध्व ऊर्ध्व के रूप में होता है। प्रवणता का भंजन पर्याप्त ऊर्जा प्रदान करता है। जैसे ही प्रवणता का भंजन होता है उससे पर्याप्त ऊर्जा प्रदान मतलब करता है, जिसके कारण जिसके कारण एटीपी सिंथेस के कण एफ वन में संरूपण परिवर्तन आता है, जिससे कि एंजाइम से प्रचुर एटीपी का संश्लेषण कर सकें। अब आगे बढ़ते हैं। रसोपरासरण रसोपरासरण कैमियो कैमियोस्मोसिस के लिए एक झिल्लिका, एक प्रोटॉन पंप, एक प्रोटॉन प्रवणता तथा एटीपी सिंथेस की आवश्यकता होती है। तो इसे याद रखें कि जो रसोपरासरण वाली जो अभिक्रिया है इसके लिए एक झिल्लिका चाहिए पड़ेगी, एक प्रोटॉन पंप चाहिए पड़ेगा, एक प्रो मतलब एक प्रोटॉन प्रवणता तथा एटीपी सिंथेस की आवश्यकता होती है। प्रोटॉन को एक झिल्लिका के आर पार पंप करने के लिए ऊर्जा का उपयोग होता है। मतलब प्रोटॉन को एक झिल्लिका के आर पार पंप करने के लिए ऊर्जा का उपयोग होता है ताकि थाइलेकोइड ल्यूमेन में एक प्रवणता अथवा प्रोटॉन की उच्च सांद्रता पैदा हो सके। एटीपी सिंथेस के पास एक चैनल अथवा नलिका होता है जो झिल्लिका के आर पार प्रोटॉन को विसरण का अवसर देता है। यह एटीपी सिंथेस एंजाइम को सक्रिय करने के लिए पर्याप्त ऊर्जा छोड़ता है जो एटीपी संश्लेषण को उत्प्रेरित करता है। इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता से उत्पादित एनएडीपीएच के साथ एटीपी भी स्ट्रोमा में संपन्न होने वाले जैव संश्लेषण में तुरंत तुरंत उपयोग कर लिए जाएंगे, जो CO2 में स्थिरण एवं शर्करा के संश्लेषण के लिए आवश्यक है। ये क्या मतलब कह रहा है? इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता से उत्पादित N A D P N A D P H के साथ एटीपी भी स्ट्रोमा मतलब पीठिका में संपन्न होने वाले जैव संश्लेषण में तुरंत उपयोग कर लिए जाएंगे, जो CO2 के स्थिरण एवं शर्करा के संश्लेषण के लिए आवश्यक है। तो अब नेक्स्ट है एटीपी तथा एनएडीपीएच का कहाँ मतलब कहाँ इसका उपयोग होते हैं, मतलब इनका उपयोग यूज क्या कहाँ होता है। तो इसे हम सेकंड पार्ट से स्टार्ट करेंगे और इस चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे पूरा सेकंड पार्ट में। तो इस चैप्टर को आप मतलब और अच्छे से पढ़ें, समझें और टीचर की लेक्चर भी देखें इस, इस लेसन के, तभी ये अच्छे से समझ में आएगा। केवल NCERT पढ़कर ये समझ में नहीं आएगा क्योंकि ये बहुत गहराई से मतलब इसको मतलब बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ता है, समझना पड़ता है। तो अब हम नेक्स्ट पार्ट से पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching, bye.